की छै बिहार
नमस नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत करता हूं आपका यूट्यूब चैनल Internet Se Sikho में। दोस्तों, बिहार बेल्ट्रान में जो DEO के लिए, जो डाटा एंट्री ऑपरेटर के लिए एग्ज़ाम जो होना था, उनका जो है डेट सामने आ चुका है और कौन से तारीख में उसकी एग्ज़ाम होगी और कैसे एग्ज़ाम होगी वो मैं आपको पूरी जानकारी स्टेप बाय स्टेप इस वीडियो में बताने वाला हूं। तो दोस्तों, आपको इस वीडियो के अंत तक बने रहना है, सारी जानकारियां मैं आपको इस वीडियो के माध्यम से बताऊंगा। तो जैसा कि आप हमारे थंबनेल में देख सकते हैं, बिहार बेल्ट्रान DEO exams डेट हुआ जारी, अभी अभी आई खबर, ध्यान दें। जी हाँ दोस्तों, ये आप खबर जो है कुछ दिनों पहले आई हुई है और इसकी जानकारी जो है मैं आपके सामने रख रहा हूँ। तो दोस्तों, तो चलते हैं इसकी वेबसाइट पे। तो वेबसाइट पे जाने से पहले मैं एक बात बताना चाहूँगा, अगर आप हमारे चैनल में नए हैं तो मेरे नए चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और बेल आइकन को ज़रूर दबा देंगे, ताकि जो भी वीडियो मैं बनाऊंगा वो आप तक सबसे पहले पहुंचेगा और आप सबसे पहले हर न्यूज़ की जानकारी प्राप्त कर सकेंगे। तो चलते हैं इसके ऑफिशियली वेबसाइट पे। तो ऑफिशियली वेबसाइट पे जाने से पहले आपको गूगल पे आना है। तो दोस्तों, आप देख सकते हैं कि हम हम गूगल पे आ चुके हैं और गूगल पे आने के बाद आपको बेल्ट्रॉन टाइप करने हैं। जी हाँ दोस्तों, बेल्ट्रॉन को टाइप कर देने हैं। बेल्ट्रॉन को जब टाइप करेंगे आप थोड़ी नीचे की ओर आएंगे, स्क्रॉल करेंगे नीचे की ओर और आपको इसकी ऑफिशियली वेबसाइट आपको सामने दिखाई देगा, जो B S E D C dot Bihar dot G O V dot in. जी हाँ दोस्तों, Bihar Beltron Bihar state electronics development corporation limited, ये इसकी ऑफिशियली वेबसाइट है। आप इस ऑफिशियली वेबसाइट पे आपको क्लिक करने हैं और जैसे ही आप क्लिक करेंगे इसकी ऑफिशियली वेबसाइट पे जो Bihar state electronics development corporation limited यानी बेल्ट्रॉन का जो ऑफिशियली वेबसाइट है, उस ऑफिशियली वेबसाइट पे आप चले जाएंगे। आप देख सकते हैं कि ये इसकी ऑफिशियली वेबसाइट है और इसे आप थोड़ी नीचे की ओर करेंगे तो आपको न्यूज़ सर्कुलेटर, जी हाँ दोस्तों, न्यूज़ सर्कुलर जो है आपको ये दिखाई देगा। आपको इसके फर्स्ट पेज को आपको क्लिक करने हैं, जो newly registered registered DEOs examination notice. जी हाँ दोस्तों, ये जो लिखा हुआ है इसे आपको क्लिक करने हैं। आप जैसे इसे क्लिक करेंगे एक पीडीएफ फाइल आपका डाउनलोड होगा। उस पीडीएफ फाइल में आपको सारी जानकारियाँ दी गई है। और दोस्तों, एक इसकी जो है रजिस्ट्रेशन, जो न्यूली रजिस्ट्रेशन DEOs की जो DEO यानी डाटा एंट्री ऑपरेटर के जो है उसकी सिलेबस भी जारी कर दी गई है। इसकी जानकारी जो है मैं आपको अगले वीडियो के माध्यम से बताने वाला हूं। तो थोड़ी देर आपको सिलेबस के वीडियो के लिए आपको इंतज़ार करना पड़ेगा। तो चलते हैं इसे एग्जामिनेशन नोटिस को डाउनलोड करते हैं। तो आप देख सकते हैं ये डाउनलोड स्टार्टिंग होने शुरू हो चुकी है। आप इसे टेप करेंगे तो दोस्तों आप देख सकते हैं Bihar state electronics development corporation limited की जो है बेल्ट्रॉन की जो पीडीएफ फाइल थी वो डाउनलोड हो चुकी है। तो आप देख सकते हैं सूचना में दी गई है कि बेल्ट्रॉन के माध्यम से संविदा पर कार्य करने के इच्छुक रजिस्टर्ड DEO अभ्यर्थियों की दक्षता परीक्षा सूचना। जी हाँ दोस्तों, दक्षता परीक्षा सूचना तो पहली नंबर में जो दिया गया है मार्च अप्रैल 2019 में संपन्न विज्ञापन संख्या सत्रह सौ चौवन बटा उन्नीस दिनांक आठ तीन दो हज़ार उन्नीस को ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन प्रक्रिया के रजिस्ट्रार कराए हुए अभ्यर्थियों को सूचित किया जाता है कि संविदा आधार नियोजित की सूचीबद्धता के लिए आयोजित की जाने वाली दक्षता परीक्षा नवंबर से दिसंबर 2019 में आयोजित की जा रही है। जी हाँ दोस्तों, नवंबर से दिसंबर तक क्लियर कर दिया गया है कि नवंबर से दिसंबर तक किसी भी तारीख में इसकी जो है स्टार्टिंग होने वाली है और उसकी तारीख भी निर्धारित की गई है। तो आप देख सकते हैं जिसका आरंभ 27 नवंबर 2019, जी हाँ दोस्तों 27 नवंबर 2019 को से होने वाली है इसकी एग्ज़ाम और परीक्षा जो है वो पटना में टीसीएस आयन, जी हाँ दोस्तों टीसीएस आयन के परीक्षा केंद्र पर आयोजित की जाएगी। आप देख सकते हैं इसी तारीख को आप इसकी जो है एग्ज़ाम 27 नवंबर को टीसीएस आइकॉन में एग्ज़ाम होने वाली है। आप इसी एग्ज़ाम परीक्षा एग्ज़ाम सेंटर पे आप जा कर के एग्ज़ाम दे सकते हैं। तो प्रभावित दक्षता परीक्षा बेस्ड टेस्ट यानी सीबीटी से यानी ऑनलाइन के माध्यम से आपकी जो है एग्ज़ाम होने वाली है और परंतुता जो अभ्यर्थियों के कंप्यूटर ज्ञान की परीक्षा होगी वो एक घंटे की होगी और 60 वस्तुनिष्ठ एमसीक्यू प्रश्न पूछे जाएंगे। इनमें पूर्णतः हेतु जो है 50 अंक आना जो है आपका अनिवार्य है। 50% आपको जो है इस इस परीक्षा में, जो इस सीबीटी के परीक्षा में एक घंटे के परीक्षा में जो 60 नंबर के अंक पूछे जाएंगे उसमें आपको 50% जो है आना लाना जो है आपको अनिवार्य है। इसमें रिजल्ट जो है आपको 50% लाना जरूरी है, तभी आप क्वालिफाइड हो पाएंगे। तो एमसीक्यू परीक्षा का syllabus national institute of open schooling, जी हाँ दोस्तों एनआईओएस के डाटा एंट्री ऑपरेटर के सिलेबस कोड संख्या 336 के समान होगा। यानी एमसीक्यू का जो परीक्षा होगा उसका जो सिलेबस है एनआईओएस के जो डाटा एंट्री ऑपरेटर का सिलेबस है उसके माध्यम से ही पूछा जाएगा और जिसे इस सूचना के साथ प्रकाशित किया जा रहा है।
ये जो इसका जो एमसीक्यू का जो सिलेबस है दोस्तों, इसकी जो सिलेबस होगी मैं उसके बारे में भी आपको वीडियो बना करके आपके सामने रखूँगा और क्या-क्या उसमें परीक्षाएँ में पूछी जाएंगी वो सारी जानकारी मैं आपको अगले वीडियो के माध्यम से बताऊंगा। तो दोस्तों जो भी हमारे चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हैं उनसे अनुरोध है कि आप मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और बेल आइकन को ज़रूर दबी दबा देंगे। तो आप तीसरे नंबर में देख सकते हैं दोस्तों कि परीक्षा में उत्तीर्णता के पश्चात टाइपिंग दक्षता परीक्षा आयोजित की जाएगी, यानी TYPING TEST भी लिया जाएगा, जिसकी विविधता सूचना समाचार पत्रों एवं वेबसाइट के माध्यम से अलग से दी जाएगी। हिंदी एवं अंग्रेजी दोनों के टाइपिंग की दक्षता एक ही दिन, जी हाँ दोस्तों, एक ही दिन कंप्यूटर पर ली जाएगी। प्रत्येक टाइपिंग परीक्षा 10 मिनट की होगी तथा दोनों टेस्ट के बीच 10 मिनट का अंतराल होगा। यानी जो परीक्षा जो TYPING TEST लिया जाएगा दोस्तों, एक ही दिन में दोनों TYPING TEST यानी हिंदी और इंग्लिश दोनों का लिया जाएगा और 10-10 मिनट का जो है आप लोगों को समय दिया जाएगा और 10 मिनट का अंतराल के अंदर ही आपका जो है दोनों एग्ज़ाम, जो हिंदी और इंग्लिश की जो टाइपिंग है उनकी एग्ज़ाम ले ली जाएगी। और दोस्तों प्रत्येक टाइपिंग जो होगा आपका 10 मिनट की होगी और 10 मिनट का जो टेस्ट होगा उन दोनों के बीच का अंतराल भी 10 मिनट का ही होगा। हिंदी TYPING TEST मंगल फ्रंट, यानी जी हाँ दोस्तों मंगल इसमें भी क्लियर कर दिया गया है कि आपको मंगल फ्रंट तथा रोमिंटन गेल, रोमिंटन गेल की कीबोर्ड पर ली जाएगी। यानी दक्षता का स्तर जो है अंग्रेजी में न्यूनतम 30 वर्ड करेक्ट वर्ड होना चाहिए, 30 वर्ड पीएस करेक्ट होना चाहिए तथा हिंदी में न्यूनतम 25 वर्ड करेक्ट होना चाहिए। इन परीक्षाओं में उत्तीर्ण अभ्यर्थियों को संविदा आधारित डेवलपमेंट के लिए सूचीबद्ध कर एक मूल का निर्माण किया जाएगा। मूल में सभी आरक्षण कोटियों के अभ्यर्थियों की पर्याप्त संख्या सुनिश्चित करने के लिए निर्धारित दक्षता स्तर पर महिलाओं, अनुसूचित जाति एवं अनुसूचित जनजाति के प्रत्येक स्तर के मूल्यांकन में 10% तथा दिव्यांगन जो दिव्यांग अभ्यर्थियों को 15% की अधिमानता दी जाएगी। यानी उसमें दस पर जो अनुसूचित जाति अनुसूचित जनजाति महिलाएं होंगे उनको जो दस, दस प्रतिशत की छूट दी जाएगी और जो दिव्यांग अभ्यर्थी होंगे उन्हें 15% की भी छूट दी जाएगी। और विभागों द्वारा विभागों तथा अधियाची कार्यालयों के प्राप्त अधियाचनों के विरुद्ध रजिस्ट्रेशन नंबर के अनुक्रम में अभ्यर्थियों का नाम प्रेषण बेल्ट्रॉन द्वारा सुनिश्चित कराया जाएगा। यानी जो भी रजिस्टर्ड नंबर होंगे उनका उसी नंबर पे आपको जो है इसकी सूचना बेल्ट्रॉन द्वारा सुनिश्चित कराई जाएगी, इसकी सूचना दी जाएगी। अधियाचना विरुद्ध प्रेषण के राज्य सरकार के आरक्षण नीति का पूर्णतः पालन किया जाएगा। जो भी राज्य सरकार की आरक्षण होंगी उनकी जो है जो नीति होंगी उनके पूर्णतः जो है उनका पालन किया जाएगा। और पाँच नंबर में आप देख सकते हैं दोस्तों कि DO के मानदेय का निर्माण का जो निर्धारित राज्य सरकार द्वारा है तथा सूचना प्रावैधिकी विभाग द्वारा सूचित अनु अधिसूचित किया गया जाता है। मानदेय राशि का समय समय पर राज्य सरकार के स्तर पर पुनरीक्षण होता है। बेल्ट्रॉन द्वारा केवल इसका अनुपालन किया जाता है। परीक्षा में उत्तीर्णता या पूल में सूचीबद्धता राज्य सरकार या बेल्ट्रॉन के नियुक्ति का कोई आधार या कारण नहीं होगा। यहाँ दोस्तों ये सारे चीज़ डिक्लेयर कर दी गई है। अगर आप इस पीडीएफ फाइल को डाउनलोड करना चाहते हो तो इस पीडीएफ फाइल को डाउनलोड कर सकते हो। मैं इसका सारा लिंक अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा। इसका जो भी वेबसाइट का लिंक होगा, नोटिफिकेशन का लिंक होगा, उस सारा चीज़ मैं अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। अगर आपको किसी भी प्रकार की कोई परेशानी होती हो या समझ में नहीं आती हो तो आप हमसे डायरेक्टली कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। तो इसमें डायरेक्टली जो है मैं एक बात बताना चाहूँगा कि इसकी जो है एग्ज़ाम की जो डेट है वो साफ तौर से क्लियर कर दी गई है, आपकी सत्ताईस नवंबर 2019 से होने वाली है और इसकी जो परीक्षा होगी टीसीएस आयोन के परीक्षा केंद्र पर ही आयोजित की जाएगी। तो दोस्तों आप लोगों को सब जो है पूरी ताकत के साथ आप लोगों से अनुरोध है कि पूरी ताकत के साथ आप इस एग्ज़ाम को पास करें और TYPING TEST को भी पास करें, तभी जाकर के आप लोग बेल्ट्रॉन के माध्यम से जो है DEO की जो पोस्ट होती है वो आप प्राप्त कर सकेंगे। तो दोस्तों अगर आपको हमारा ये वीडियो अच्छा लगे तो इस वीडियो को इतना शेयर करें ताकि जो भी कैंडिडेट्स DEO की एग्ज़ाम की जो एग्ज़ाम की डेट के लिए जो इंतज़ार कर रहे हैं वो इस एग्ज़ाम में भाग ले सकें। तो दोस्तों हमारा इस यूट्यूब चैनल में आप सबों का धन्यवाद।